हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. दोस्तों आज हम साइंस एंड टेक के अंदर इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ करेंगे जो हमारी टेस्ट सीरीज़ के अंदर भी आए थे, और देखेंगे कि क्या आप इसको सॉल्व कर पाते हो नहीं। ठीक है जी, और रिवीजन भी होगी और साथ साथ में एक्सप्लेनेशन भी करेंगे, और ऐसा भी हम देखेंगे कि यूपीएससी किस तरह से क्वेश्चन पूछ सकती है। तो सारे काम कवर करेंगे। क्वेश्चन कौन कौन से हैं, देखो कार्बन नैनो ट्यूब के ऊपर क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यूपीएससी के अंदर एक बार क्वेश्चन आ चुका है, थोड़ा सा इसको और एलेबोरेट करेंगे। इसके अलावा लॉज ऑफ रोबोटिक्स, ठीक है, इसके ऊपर एक क्वेश्चन है, आप इसको सॉल्व कर सकते हो अभी। इसके अलावा नैनो मिसल्स के ऊपर इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है, जो nano technology, that is another one we can say very important topic from UPSC perspective. Then e yantra, थोड़ा फैक्चुअल क्वेश्चन है, तो इजी क्वेश्चन भी बीच में डाले हैं, ऐसा नहीं है कि सारे uh, हम डिफिकल्ट क्वेश्चन डालें, तो आपको uh, दोनों सॉल्व करने होंगे। देन टिश्यू नैनो ट्रांसफेक्शन, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आज के जो क्वेश्चन है वो किस तरफ है, थोड़ा सा नैनो टेक्नोलॉजी रोबोटिक्स के ऊपर हमने क्वेश्चन डिसाइड किए हैं, क्योंकि अगर हम देखें यूपीएससी का पर्सपेक्टिव तो धीरे धीरे इस साइड पे ऊपर अगर हम देखें टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के ऊपर बहुत से टॉपिक जो इंपॉर्टेंट है और यूपीएससी बार बार उसी के ऊपर क्वेश्चन पूछते जा रही है। ठीक है जी, मैराथन सीरीज के अंदर हम देखेंगे पास्ट के अंदर कि कैसे कैसे क्वेश्चन आए, और यूपीएससी का आपको एक मोल्ड दिखेगा कि टेक्नोलॉजी के ऊपर, बायोटेक्नोलॉजी के ऊपर कैसे उसने फोकस स्टार्ट अपना किया है। ठीक है जी, इसके अलावा दोस्तों अब हम डिटेल में डिस्कस करें, इससे पहले जान लो कि 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है, जैसे लास्ट जो सीज़न था अपना, है ना, मतलब सीज़न ही होता है, है ना, यूपीएससी सीज़न है, तो भाई वहाँ पे हमने 50 क्वेश्चन जो टॉपिक इंपॉर्टेंट डिस्कस किए। अगर आप देखोगे साइंस एंड टेक के अंदर देखोगे, उसको निकाल के आपको वैक्सीन कैसे काम करती है, उसके ऊपर बहुत से क्वेश्चन आए यूपीएससी के अंदर इस साल प्री के अंदर। तो सारे अलग अलग टॉपिक है जो हम 50 इंपॉर्टेंट है, तो वो भी आपके रिवाइज हो जाएंगे साथ में। इसके अलावा जो 2022 के लिए प्रीलिम जो कोर्सेज है अपने 50% ऑफ है, तो ये भी आप इसको अवेल कर सकते हो, अगर आपको दिल करता है तो यहाँ पर भी आप जा सकते हो। तो यहाँ पे हम बात करते हैं, सॉल्व करते हैं अभी क्वेश्चन को। देखो पहला क्वेश्चन है कार्बन नैनोट्यूब के बारे में। हमने टू मिनट सीरीज के अंदर मैंने डिटेल में पढ़ाया था कार्बन नैनोट्यूब क्या है। अगर जिस बच्चे ने ये देखा है, ठीक है जी, तो ये क्वेश्चन उसके लिए कुछ भी नहीं है। पहली स्टेटमेंट कहती है carbon nanotubes are cylindrical molecules that tube है तो सिलेंड्रिकल तो ठीक है मान सकते हैं ना, sheet of single layer of carbon जिसको ग्राफीन बोलते हैं, they can be single walled only. Now this statement is only mostly हम बोलते हैं रॉन्ग होती है, लेकिन आजकल जो क्वेश्चन आते हैं यूपीएससी के अंदर ऐसा नहीं है हमेशा रॉन्ग होती है, ठीक है, लेकिन ये वाली रॉन्ग है। ठीक है दोस्तों, तो फर्स्ट स्टेटमेंट इज राइट. यहाँ पे अगर आप देखोगे टू मिनट के अंदर आप जाओगे, ये टॉपिक आपको डिटेल से पढ़ा बताया हुआ है, तो यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा उसको एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि वहाँ पे बेटर तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है। सिंगल एटम, जब हम ग्राफीन की बात करते हैं, सिंगल कार्बन एटम है, मतलब बहुत थिन है, लेकिन इसकी जो अगर स्ट्रेंथ देखें वो बहुत ज़्यादा होती है, कंडक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है। जैसे मैं आप, आपको एग्जाम्पल देता हूँ कि मान लीजिए इसका यूज़ हम करने लगे कि अपनी जो टेलीविज़न हम देखते थे पहले बड़े बड़े आते थे, अब है ना एलईडी वगैरह छोटा छोटा सब कुछ होता गया। तो अब धीरे धीरे इसके यूज़ करने से और ज़्यादा चीज़ें लाइट हो जाएंगी। बहुत सी हम चीज़ें, जैसे मान लीजिए स्ट्रेंथ के लिए आप स्टील यूज़ कर रहे हो, बहुत हैवी कर रहे हो, लेकिन धीरे धीरे अगर इसकी टेक्नोलॉजी आई तो लाइट भी होगी लेकिन उसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होगी, ठीक है जी। अब इसको अगर मान लीजिए ये सिंगल लेयर जो अगर कार्बन की है, ग्राफीन जिसको बोलते हैं, अगर मैं इसको रोल करूं तो वो बन जाती है अपनी नैनो ट्यूब, ठीक है जी। So that is called carbon nano tube. अब अगर देखोगे आप इसको सिंगल वॉल भी बना सकते हो, जैसे आप यहाँ पे देखो single walled carbon nano tube है, अगर आप इसको रोल के ऊपर रोल करोगे मल्टी वॉल्ड भी करा देंगे। तो it means कि वो स्टेटमेंट जो अपनी कि सिंगल वॉल्ड ही हो सकती है वो गलत है। दूसरी बात, टेक्नोलॉजी के ऊपर जब यूपीएससी पूछती है कि हाँ फ्यूचर के अंदर एप्लीकेशन क्या है या इसकी एप्लीकेशन क्या क्या है, तो वो लिमिट अगर आप एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, अगर मान लीजिए मैं कहीं चीज़ की पूछूं कि इसकी जो एप्लीकेशन क्या क्या है, है ना, सपोज करो कार्बन नैनो ट्यूब की पूछ ली, तो अब यहाँ पे एंडलेस होंगी। मेरे पास क्या कोई ऐसा सोर्स हो सकता है जिससे मैं लिमिट कर दूं कि ये वाली पर्टिकुलर इसकी एप्लीकेशन नहीं है, हो सकता है वर्ल्ड के दुनिया के अंदर कहीं ना कहीं हो। तो अगर आप एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे तो आपकी थोड़ा सा होराइजन जो है वो बड़ा हो जाएगा कि हाँ क्या क्या ये पॉसिबिलिटी है। हाँ, दूसरी बात जो अभी रिसेंट टाइम में यूपीएससी क्वेश्चन पूछती है वो कहती है कि इनमें से कौन सा जो टेक्नोलॉजी बेस्ड है जो अभी जहाँ तो बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है वर्ल्ड के अंदर या अभी तक हमने कर लिया है, तो उसके अंदर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, वहाँ पे ऑल ऑफ the above आपका रॉन्ग आंसर भी हो सकता है, डिपेंड करता है क्वेश्चन कैसा है। चलिए जी, अब इसकी प्रॉपर्टीज बहुत है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ है, थर्मल कंडक्टिविटी है, केमिकली ज़्यादा स्टेबल है, लेकिन ये सारा वहाँ पे करवाया हुआ है तो वहाँ उसकी मैं डिटेल में जाऊँगा नहीं, ठीक है जी। अब यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन देखिए, थोड़ा सा अलग है, लॉज ऑफ रोबोटिक्स के बारे में पूछा है, ठीक है जी। पहला कहता है robot may not injure a human being और through inaction allow him to being to come to harm. अगर मैं बात करूं कि जैसे मान लीजिए हमने रोबोट्स बनाए हैं तो उसके लिए कुछ एक लॉ जो डिसाइड किए गए कि भाई हाँ कुछ साइंटिस्ट ने उस टाइम पे डिसाइड किए कि हाँ इसको हम आई I guess Isaac नाम था उनका, uh, तो उन्होंने लॉ बनाए कि भाई आप रोबोटिक्स के कुछ लॉ होंगे। जैसे आपने मूवी देखी रजनीकांत वाली है ना, रोबोट वाली, तो वहाँ पे क्या हो रहा है कि उन्होंने उसको मैनिपुलेट किया और उसको ह्यूमन बीइंग को ख़त्म करने के लिए बोल दिया। तो यहाँ पे अगर हम लॉ के बारे में बात करें कौन सी स्टेटमेंट सही है, सारी सही है, तो एक एक देख लेते हैं एक एक, ठीक है। यहाँ पे पहली जो पहला लॉ है वो ये बोलता है कि आप कोई भी इंसान को रोबोट जो है वो इंजर नहीं करेगा, ठीक है जी, ओके, हार्म नहीं करेगा। दूसरा लॉ ये कहता है कि ऑर्डर जो है, जो रोबोट्स को ऑर्डर ओबे करने होंगे, सिर्फ एक कंडीशन एक्सेप्ट है कि अगर मान लीजिए कोई इंसान है वो बोलता है कि दूसरे इंसान को मार दो, उसको छोड़ के बाकी सारे ऑर्डर उसने ओबे करने। सो, मतलब कि आपका फर्स्ट लॉ वायलेट नहीं होना चाहिए। अगर आप रोबोट मूवी देखोगे वहां पे तो फर्स्ट लॉ आपका वायलेट हुआ है। इसके अलावा Robot must protect its own existence, ठीक है, वो तब तक जब तक वो फर्स्ट लॉ सेकंड लॉ से कन्फ्लिक्ट नहीं करता। तो अगर हम देखें क्या ये मॉडर्न लेवल के अंदर, मॉडर्न डेज के अंदर क्या ये चीज़ें हो सकती हैं, जैसे स्पेशली अगर मैं मिलिट्री के अंदर बात करूं, मिलिट्री के अंदर बात करूं तो मिलिट्री के अंदर रोबोट्स यूज़ कर रहे हैं, तो जिससे लोगों की जो है ना कोई टेररिस्ट है उनको मारने के लिए या कहीं ना कहीं उसका यूज़ हो रहा है। सो it means कि वो ह्यूमन को हार्म कर रहे हैं। तो लेकिन ये क्या बोल रहा है कि ह्यूमन को हार्म नहीं करना। दूसरा ये बोलता है कि रोबोट जो ओबे करेगा एक्सेप्ट एक कंडीशन है, अगर इंसान कहे कि उसको मार दो वो नहीं ओबे करना उसने, लेकिन वहाँ पे मिलिट्री रोबोट के अंदर तो ये काम होता है। सो it means कि जो मॉडर्न टाइम के अंदर अगर आप देखोगे तो ये लॉ जो है, जो स्पेशली फर्स्ट लॉ है या सेकंड लॉ, ये बहुत ज़्यादा वायलेट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना कि इसका मॉडर्न टाइम के ऊपर इतना रेलिवेंस नहीं है। मेंस के अंदर भी आपको इसी टाइप से क्वेश्चन आ सकता है जो मैंने आपको पर्सपेक्टिव दिया है। थर्ड है consider the following statement regarding nano micelles, अभी न्यूज़ में थी कैंसर ट्रीटमेंट के लिए। So they are useful as carrier for delivering a drug, ठीक है। नैनो मिसल्स है, बहुत सी नैनो कैप्सूल्स हैं, आपको पता है वो ड्रग डिलीवरी के लिए बहुत काम आते हैं, ठीक है। हाइड्रोफोलिक फिलिक है इनका interior and outer shell, they have been found to be useful in treatment of cancer, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट तो देखो हम बोलेंगे ठीक है कैंसर के लिए uh, हाँ काफ़ी इलाज चल रहा है। जैसे even carbon nano tube, carbon nano tube को आपको जैसे किसी के ट्यूमर है तो वहाँ पे आपको ऐसे इंसर्ट करोगे, इंसान को पता भी नहीं चलता, उसको वाइब्रेट करेंगे तो वहाँ से ट्यूमर खत्म होने के चांसेस है, ठीक है दोस्तों। तो सेकंड स्टेटमेंट के अंदर गड़बड़ी है, यहाँ पे आपको ये स्टेटमेंट भी अगर आप देखोगे सिंपल है, ये स्टेटमेंट भी सिंपल है, वन थ्री तो आपका आ रहा है, लेकिन दोनों में से आपको एक चूज करना है, तो फिफ्टी फिफ्टी अपना आंसर हो गया, तो इनमें से आप एक चूज कर सकते हो अगर आपको सेकंड के बारे में नहीं पता, ठीक है। थोड़ी सी टेक्निकल थी लेकिन फिर भी हम ये दो ऑप्शन तक वहाँ पर पहुँच गए थे। ओके, यहाँ पे देखते हैं दोस्तों जो नैनो मिसल की जब बात करते हैं तो यहाँ पे अगर आप देखोगे इनका हाइड्रोफिलिक आउटर सेल है एंड हाइड्रोफोबिक इंटीरियर है। इससे बेनिफिट क्या होता है, हाइड्रोफिलिक मतलब water living loving and hydrophobic मतलब जो वाटर रिपेलेंट, ठीक है। सो it means कि हम दोनों टाइप की जो ड्रग के भी नेचर होते हैं, दोनों टाइप की हम ड्रग यूज कर सकते हैं। होता क्या कि इसके अंदर हम ड्रग इंसर्ट करते हैं, ठीक है जी। अब मान लीजिए मैं आपको चलो एग्जांपल देता हूँ, बहुत से बच्चे को समझ नहीं आ रहा होगा ये होता कैसे है। मान लीजिए आपने अभी कोई आ, कोई आपको बुखार है तो आपने कोई गोली खाई, तो वो क्या करेगी आपके बॉडी के अंदर ब्लड के अंदर घूमेगी। सपोज करो आपकी कहीं पे टांग पे पेन है तो आपने गोली खाई, वो पूरे ब्लड के अंदर घूमेगी, ठीक है, वो सारी बॉडी के अंदर डिस्ट्रीब्यूट होगी, सो उससे पेन रिलीव होता है। लेकिन क्या वो टारगेटेड है? टारगेटेड नहीं है, है ना। कि मान लीजिए मुझे एक बॉडी के ऊपर, बॉडी के एक पोर्शन तक मेडिसिन लेके जानी है, लेकिन वो तो पूरे ब्लड के अंदर घूमती है नॉर्मली, तो अगर हम उसको एक कैप्सूल के अंदर डाल दें और वेन वेन के अंदर इंसर्ट कर दे तो अपने हिसाब से कंजुगेशन बहुत सी चीज़ें होती है, लेकिन उसके अंदर जाने की जरूरत नहीं, उस टारगेट को हिट करेगी। जैसे कैंसर ट्रीटमेंट की बात करते हैं, कीमोथेरेपी है, है ना, बहुत ज़्यादा बॉडी के ऊपर इंपैक्ट आता है, लेकिन इसका रिजल्ट थोड़ा सा बेटर है, ठीक है दोस्तों। So this is called we can say नैनो मिसल जो कैंसर ट्रीटमेंट के लिए भी काम आते हैं, बहुत से काम है इसके, ड्रग डिलीवरी के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़। तो इसको आपने, मैंने आपको एक पर्सपेक्टिव दिया कि कैसे जो नॉर्मल हम ड्रग यूज़ करते हैं और उसमें इसमें फ़र्क क्या है। ठीक है दोस्तों, consider the following with reference to e Yantra. Factual question है तो यहाँ पे कोई कंसेप्ट नहीं है कि क्या हुआ क्या नहीं। ई यंत्रा इनिशिएटिव जो है ये बोलता है कि इनकॉर्पोरेट कर रहा है रोबोटिक्स को इन इंजीनियरिंग एजुकेशन, और ये इनिशिएटिव है आईआईटी बॉम्बे का। So one only, two only, both one and two, तो अपना आंसर आएगा दोनों सही है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखनी है। नॉर्मली क्या होता है, हम ये सोचते हैं, हमारा एक पर्सपेक्टिव बन जाता है कि यूपीएससी के अंदर मान लीजिए कोई मिनिस्ट्री पूछ ली तो आपकी पहली स्टेटमेंट ठीक है, दूसरी मिनिस्ट्री पूछी वो उसके गलत होने के ज़्यादा चांसेस है क्योंकि उसको वो चेंज कर सकता है। लेकिन ऐसा हर बार नहीं होता, तो आपको थोड़ा सा अपने दिमाग से काम लेना पड़ेगा वहाँ पे। अगर आपको शक हो रहा है उसके ऊपर तो आप उसको एलिमिनेट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो ऐसा नहीं है कि वो हमेशा ही गलत होगी। तो ये स्टेटमेंट अपनी ठीक है। तो यहाँ पे बात करते हैं ई यंत्रा बेसिकली जो क्वेश्चन है वही इसका आंसर बता रहा है। लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो रोबोटिक्स इंजीनियरिंग के अंदर लेके आने हैं और इसके लिए आईआईटी बॉम्बे ने बॉम्बे ने इनिशिएटिव लिया है। अगर आप इसकी वेबसाइट के ऊपर जाके देखोगे वहाँ पे भी आपने कोई भी, जैसे मान लीजिए ई यंत्रा एक इनिशिएटिव है, तो आपने वहाँ पे टाइप करके उनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर अबाउट अस के बारे में या फिर फ्रंट पेज के ऊपर जो इन्फॉर्मेशन लिखी है उसको एक बार आपने देखना जरूर है। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें वो सोर्स चाहिए जहाँ से यूपीएससी क्वेश्चन पूछती है। यूपीएससी मैंने जो पढ़ाया वहाँ उसको थोड़ी पूछेगी। यूपीएससी क्या पूछती है, यहाँ से जैसे ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे चले गए, उसके ऊपर इन्फॉर्मेशन। मेरा काम क्या है, उस इन्फॉर्मेशन को आपके द्वार पहुंचाना, ठीक है, इजी तरीके से, और उसको समझाने की कोशिश करनी और डिफरेंट डिफरेंट सोर्स से हमने इसको पढ़ाना है। ठीक है, जैसे एक स्टूडेंट हमने टॉपिक पढ़ाया ब्लड बैटरीज, ठीक है, एक स्टूडेंट ने नीचे कमेंट किया कि सर ये ब्लड बैटरी जो है, ये टॉपिक जो आपने पढ़ाया है ये पता नहीं कौन से फॉरेन चैनल है वहाँ से कॉपी किया गया। भाई मैं खुद थोड़ी ब्लड बैटरी बनाता हूँ, है ना भाई, मैं तो क्या हूँ, मैं आपको एक अच्छा सोर्स से इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ, एक व्हीकल हूँ। ठीक है, तो उसने बोला कि सर आपने टाइटल भी कॉपी किया ब्लड बैटरी का, क्या खूनी बैटरी कर दूं, है ना भाई, ब्लड <laughs> अब टॉपिक का नाम है, अब कल को यूपीएससी डाल देगी वो टॉपिक ब्लड बैटरी, तो आप कहोगे जी कॉपी किया इसने, है ना भाई, इंसान के नाम जो है, है ना, वो भी तो कॉपी है, ऐसा थोड़ी है पहली बार है। तो ये आपको चीज़ें समझनी चाहिए कि टीचर ऐसा नहीं है कि कोई टीचर है उसने पढ़ा दिया वो ऐसा है वैसा नहीं। कोई भी टीचर है उसका काम क्या होता है, जैसे मान लीजिए आपके स्टूडेंट है, आप दस चीज़ों से जगह से नहीं पढ़ सकते, है ना, इतना टाइम भी नहीं है और इतनी पॉसिबिलिटी नहीं है, कंफ्यूज हो जाता बंदा। तो टीचर का काम क्या है, उनको कंसाइज करके यूपीएससी पर्सपेक्टिव से आपको प्रोवाइड कर दे, दैट्स इट. ओके, अब लास्ट क्वेश्चन देखिए, tissue nano transfection, again important topic है भाई, टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट है यूपीएससी के लिए। Is based on tiny device that sits on the surface of skin of a living body. Nano chip could heal injuries but can not regrow organ with one touch. One only, two only, even one touch, ये इसको छोड़ भी दो, इतना ही स्टेटमेंट आप रखोगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। So second statement is incorrect. अब यहाँ पे बताता हूँ क्या है। नैनो चिप बेसिकली एक चिप है, जो जैसे मान लीजिए स्किन के ऊपर लगा दी तो वहाँ पे सेल को, वो सेल को फंक्शनिंग करती है। जैसे मान लीजिए उसने इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोवाइड की, अगर किसी ने स्टेम सेल पढ़ा है, स्टेम सेल के अंदर क्या होता है, अलग अलग टाइप, कोई प्लूरीपोटेंट सेल है, है ना, टोटीपोटेंट सेल है, मतलब कई सेल ऐसे हैं, जैसे मान लीजिए हमारे जो एम्ब्रियो के टाइम पे वहाँ पे सेल जो है, अगर हम देखें ओरिजिन ऑफ लाइफ, मतलब ह्यूमन बीइंग का कोई भी इंसान है जब पैदा होता है उस टाइम पे सबसे पहले एम्ब्रियो, एम्ब्रियो के अंदर क्या होता है कि वो एक बिल्कुल एग सेल की स्टेज के ऊपर है, वहाँ से हमारी बॉडी के अलग अलग पार्ट बनते हैं ना, हमारे आर्म्स बन गई, लेग्स बन गई, तो वो सेल डिफ्रेंशिएट होके एक पर्टिकुलर काम करते हैं। जैसे मान लीजिए हार्ट सेल है, हार्ट के सेल अलग बन गए, है ना, उससे एक सेल से डिवाइड हुए, है ना, धीरे धीरे, उसके बाद कुछ सेल जो है लिवर के बन गए, तो डिफ्रेंशिएट होते जाते हैं। जैसे मान लीजिए अभी कोई कहे कि तुम्हारी टांग से कोई बोन मैरो से कोई सेल निकाल लिया, ठीक है, स्टेम सेल, उसको हम क्या करेंगे, उसका कोई और बॉडी का पार्ट बनाएंगे, लेकिन वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। हालांकि थोड़ा सा पॉसिबल होता है लेकिन उसके भी बहुत कम चांसेस है। लेकिन जब स्टार्टिंग के अंदर सेल जब डिफ्रेंशिएट नहीं हुआ होता तब हम उसको टोटीपोटेंट भी कह सकते हैं, जो बहुत सी चीज़ों के अंदर डिफ्रेंशिएट हो सकता है ईजिली। सो इसीलिए स्टेम सेल भी रखे जाते हैं अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर, कॉर्ड से निकाल के। ओके, तो ये कोई कुछ चीज़ें होगी। सो it means कि कुछ सेल को अगर मैं कुछ चेंज करूं तो वो जैसे आईपीसी सेल है, आईपीएससी है ना, जो इंड्यूस्ड प्लूरीपोटेंट सेल है, कि मतलब आपने सेल को प्लूरीपोटेंट बनाया, ठीक है जी। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि मान लीजिए इलेक्ट्रिक फील्ड हुई, सपोज करो कोई रैट के ऊपर एक एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है, हमें चाहिए नर्व्स चाहिए, तो आपने लेग से जो सेल है उसको थोड़ा सा चेंज किया, उसने नर्व की फॉर्मेशन की या वेस्कुलर टिश्यू की फॉर्मेशन की। अब ये नर्व जो अपने पास रीजनरेट होगी, आपने सेल का नेचर चेंज कर दिया इलेक्ट्रिक फील्ड के थ्रू, किससे, नैनोचिप से। अब इसको आप ब्रेन की डेवलपमेंट के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है। सो it means कि कोई एक, पहले क्या प्रॉब्लम थी कि भाई आपने लेग से सेल निकाला, स्टेम सेल के अंदर जो हम पढ़ते हैं वो बाकी के अंदर कन्वर्ट नहीं हो सकता था, लेकिन नैनोचिप से ये पॉसिबिलिटी है कि आप सेल का नेचर चेंज कर सकते हो, ठीक है, वो टाइप का सेल बन जाएगा और उसको वो निकाल के आप रीग्रो करोगे, ठीक है। हालांकि बहुत ही निसेंट लेवल के ऊपर है, लेकिन फ्यूचर के अंदर इसकी अब देखो कितनी ज़्यादा एडवांसमेंट है। कोई किसी को कैंसर हो गया उस टाइम पे उसने बचपन में स्टेम सेल नहीं रखे, तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमें स्टेम सेल की तरह ही उस सेल के नेचर को कन्वर्ट कर सकते हैं। So this is called tissue nano transfection. Okay, so this is all दोस्तों। सो I hope कि आपने कुछ नैनो टेक्नोलॉजी के ऊपर जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी उसके ऊपर आपने थोड़ा सा समझा होगा। थोड़ा सा आप मेहनत करो, अपनी रिवीजन के ऊपर फोकस दो। हमारा तो कोशिश रहती है कि आपको एक ईजी वे के अंदर कुछ चीज़ें प्रोवाइड की जा सके। सो I hope कि आपने कुछ समझा होगा। सो मिलते हैं next time. Thank you very much.